हेलो नमस्कार, खमा गणी, जय श्री कृष्णा, Sanskar Classes के शेर शेरनियों। तो प्यारे बच्चों, आज हम आप लोगों के लिए फिर से 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं जो हर बार एग्जाम में छपते हैं और आपके आने वाली एग्जाम में भी देखने को मिल जाएंगे। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं अपने क्वेश्चनों की तरफ। उससे पहले आप लोगों के लिए मैंने एक बेहतरीन सेशन तैयार किया है। देखिए सेशन क्या है ये आप लोगों को मैं दिखा देता हूं, आप लोगों को ध्यानपूर्वक देखना है। देखिए ये मैंने 35 से क्वेश्चन आप लोगों के हित में तैयार किए हैं। ये 3500 क्वेश्चन है, मात्र आप लोगों को 30 रुपए पे करने पड़ेंगे, ठीक है। जिसमें आपको 35 से क्वेश्चन राजस्थान जीके के 2500, 1500 और देखिए 1000 आपके हिंदी के और 1000 आपके शिक्षण अभिरुचि के क्वेश्चन होंगे। टोटल मिला के आपके पास 3500 क्वेश्चन होंगे। ये अगर आप लोग पढ़ोगे तो यकीनन ही आप लोगों को क्वेश्चन डायरेक्ट देखने को मिल जाएंगे और बहुत ही हेल्पफुल कर देंगे। और 30 रुपये ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती है। मैंने बहुत ही मेहनत कर कर आप लोगों के लिए ये तैयार किया है। ये अपना मोबाइल नंबर है, इस नंबर पर फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर सकते हैं और स्क्रीनशॉट लेकर आप हमें व्हाट्सएप पर भेज देना, हम आपको पीडीएफ संग के संग डाल देंगे। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से पोंग बांध राजस्थान के, राजस्थान में किस नदी पर बनाया गया है? तो देखिए पोंग बांध है ये व्यास नदी, आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका Beas, option number D right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मेजा बांध राजस्थान में कौन सी नदी पर बनाया गया है? मेजा बांध कोठारी होगा, बनास होगा, लूनी होगा, सुकड़ी होगा। इसका आंसर होगा आपका Kothari, option number A right answer होगा आपका कोठारी। अगला क्वेश्चन देखिए, माही नदी की सहायक नदियां हैं। माही नदी की जो सहायक नदियां हैं ना उनके बारे में पूछा गया है। देखिए आपका चांप, ओराई, एरन और एराब। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, माही नदी की ये सहायक नदियां हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा है। देखो भाई राजस्थान की कुल स्थलीय जो सीमा है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए ये हो जाएगी आपकी 5920 किलोमीटर। कितनी होगी आपकी? 5920 kilometre, option number B right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, राजस्थान का प्रवेश द्वार एवं पूर्वी द्वार कहलाता है। प्रवेश द्वार एवं पूर्वी द्वार इसको कहा जाता है भरतपुर को। ये राजस्थान का प्रवेश द्वार भी है, प्रवेश जो, और ये पूर्वी द्वार भी है, ठीक है। अलवर को क्या कहा जाता है? राजस्थान का सिंह द्वार कहा जाता है, मतलब शेरों वाला द्वार, ठीक है। चलिए करौली के अंदर केला देवी का मेला और लगता है, ठीक है, जिसकी आराधना में लांगुरिया गीत गाए जाते हैं। भरतपुर के अंदर केवला देव जो राष्ट्रीय उद्यान है वो भरतपुर के अंदर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, आधुनिक राजस्थान के निर्माता माने जाते हैं। आधुनिक राजस्थान के निर्माता देखिए मोहनलाल सुखाड़िया माने जाते हैं, option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से अहिच्छत्रपुर का वर्तमान नाम क्या है? पहले अहिच्छत्रपुर था, अब वर्तमान के अंदर जो नाम है वो आपका नागौर, आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर बी नागौर होगा। अगला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, निम्नलिखित में से राजस्थान के किस नगर के संबंध में कहा जाता है कि केवल पत्थरों की टांग आपको वहां ले जा सकती है? चित्तौड़गढ़ होगा, जैसलमेर होगा, उदयपुर होगा और जोधपुर होगा। इसका आंसर क्या होगा? जैसलमेर। जैसलमेर के बारे में कहा जाता है कि आपको वहां जाने के लिए पत्थरों की टांग का होना अत्यंत आवश्यक है। राज्य का बत्तीसवां जिला करौली कब अस्तित्व में आया था? भाई बताओ इसका आंसर क्या होगा? बत्तीसवां जिला देखो भाई 19 जुलाई सत्रह उन्नीस सौ सत्तानवे को आया था। राइट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन देखिए, वर्तमान राजस्थान का निर्माण किस तिथि को हुआ था? देखो भाई इसका आंसर देखिए, राइट आंसर 1 नवंबर 1956 को, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जॉर्ज थॉमस द्वारा सन 1800 ईस्वी में राजस्थान के लिए क्या नाम दिया गया था? राजस्थान, राजपूताना, राजस्थान मरु क्षेत्र। इसका आंसर क्या होगा? राजपूताना, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, central and western Raj, Rajput state of Indian पुस्तक का अन्य प्रसिद्ध नाम क्या था? Central and western Rajput state of Indian जो पुस्तक का नाम था उनके बारे में पूछा गया। इसका आंसर क्या होगा? देखिए annals and antiquities of Rajasthan, option B right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, निम्नलिखित में से राजस्थान के 33वें जिले प्रतापगढ़ का गठन कब हुआ था? इसका आंसर बताओ भाई, इसका आंसर क्या होगा? देखिए 33वें जिले 26 जनवरी 2008 को 33वें जिले प्रतापगढ़ का गठन हुआ था। अगला क्वेश्चन देखो भाई, देखिए स्वतंत्रता के समय राजस्थान में कितने ठिकाने एवं रियासतें थी? स्वतंत्रता के समय देखिए उन्नीस रियासतें और कितने थे? तीन ठिकाने थे। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखो भाई, स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान के पहले एवं एकमात्र प्रधानमंत्री बनाए गए। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? हीरालाल शास्त्री आपका बिल्कुल सही होगा, आपका हीरालाल शास्त्री राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सम्राट पृथ्वीराज तृतीय के पिता थे। सम्राट पृथ्वीराज तृतीय के जो पिता थे देखो भाई सोमेश्वर थे। ये काफी बार बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, सोमेश्वर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, चौहान वंश का प्रथम शासक कौन था? देखो भाई इसका आंसर बताना, चौहान वंश का प्रथम शासक, देखिए वासुदेव इसका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, राजपूतों की उत्पत्ति से संबंधित अग्निकुंड का सिद्धांत किस वंश का उदय नहीं हुआ? भाई देखो सोलंकी होगा, राठौड़ होगा, परमार होगा, चौहान होगा। आंसर क्या हो गया भाई? देखो राठौड़ आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, जिस शिलालेख, जिस अभिलेख में शाकंभरी के चौहान आ, सब शासकों की उपलब्धियों का वर्णन मिलता है वह कौन सा है? इसका आंसर देखो भाई बिजौलिया का अभिलेख, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, मोहम्मद गौरी एवं पृथ्वीराज चौहान के मध्य तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? देखो तराइन के जो युद्ध हुआ था एक तो आपका 1911 के अंदर हुआ था, प्रथम हुआ था, जो आपको दे रखा है इसमें कहां पर है, सॉरी ग्यारह सौ इक्यानवे में जो ये हुआ था, ऑप्शन नंबर डी। और द्वितीय कब हुआ था? ग्यारह सौ बानवे के अंदर हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अलाउद्दीन अलाउद्दीन ने राजस्थान के सर्वप्रथम किस राज्य पर अधिकार किया था? राजस्थान के सर्वप्रथम किस राज्य पर क्या किया था? अधिकार किया था। जालौर होगा, रणथंभौर होगा, अजमेर होगा, चित्तौड़गढ़ होगा, ठीक है। इक्कीस का राइट आंसर देखिए, इसका आंसर क्या होगा? Option number B Ranthambore, option number B सही होगा, रणथंभौर सवाई माधोपुर। अगला क्वेश्चन देखो भाई, वह शासक जो वह शासक कौन था जिसने जिसके शासनकाल को चौहान शासनकाल का स्वर्णकाल कहा जाता है? चौहान शासनकाल का क्या कहा जाता है? स्वर्णकाल। देखिए वासुदेव चतुर्थ आपका बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, दी अली चौहान डायनेस्टीज राजस्थान के किस प्रमुख इतिहासकार की रचना है, है ना? ये आंसर होगा आपका doctor Dasharath Sharma, doctor Dasharath Sharma, option number B बिल्कुल सही हो गया है। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? पृथ्वीराज जो विजय के लेखक होंगे ये कौन होंगे? ये होंगे आपके Jayanak Bhatt, option number A right answer होगा प्यारे बच्चों, जयानक होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, चौहान राजवंश का संस्थापक शासक कौन था? देखो प्यारे बच्चों, इसका आंसर क्या हो गया? Vasudev, option number C right answer का वासुदेव, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, किस प्रतिहार शासक के समय प्रतिहारों की शक्ति चरम पर थी? ठीक है, ये होगा आपका Mahir Bhoj, option number B बिल्कुल सही होगा, महिर भोज। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए आदि बरा की उपाधि धारण करने वाला शासक कौन था? आदि बरा की उपाधि धारण करने वाला है, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा आपका? माहिर भोज, आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका Mahir Bhoj, option number B बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस प्रतिहार शासक ने देखिए गंगा में जल समाधि ली थी? नागभट्ट प्रथम महिपाल होगा, नागभट्ट द्वितीय होगा, वत्स्य राज होगा, ठीक है। आंसर देखो इसका क्या होगा? नागभट्ट द्वितीय राइट आंसर होगा आपका, नागभट्ट द्वितीय होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, मेहनोत नैन्सी द्वारा उल्लेखित गुर्जर प्रतिहारों की 26 शासक शाखाओं में से कौन सी प्रमुख दो शाखाएं? देखो भाई इसका आंसर क्या होगा आपका? मंडोर शाखा एवं भीनमाल शाखा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो गया है। और अब आप लोगों का तीसवा क्वेश्चन है, तराइन के युद्ध का विस्तृत विवरण किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तराइन का युद्ध, हाँ उससे पहले हम आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है प्यारे बच्चों, बहुत मेहनत करते हैं, संघर्ष करते हैं और आप लोगों से क्या चाहते हैं, सिर्फ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। और अपने चैनल की हालत बहुत जर्जर हुई पड़ी है, आप लोगों का प्यार और आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। तो प्लीज़ सभी से निवेदन है, प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करें, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और सभी को बताएं। चलिए इसका आंसर देखिए, पृथ्वीराज रासो आप लोगों का बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, राजघरानों में दासों के लिए रखे जाने वाला विवाह कौन सा था?
इसका आंसर होगा राजलोक, आप लोगों का बिल्कुल सही होगा ऑप्शन नंबर बी राजलोक होगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, राजस्थान में 1832 ईस्वी में दास प्रथा पर रोक सर्वप्रथम किस क्षेत्र में लगी? दास प्रथा पर, देखिए इसका आंसर क्या होगा? हाड़ौती आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, हाड़ौती, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में राजपूत जाति में विवाह के अवसर पर देखिए चारण बाट डोली और लकड़ी बालों से दान दक्षिणा के लिए हट करते थे, जिसे कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, ठीक है, इसका आंसर देख लेना है। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों? त्याग बोला जाता है उसे, क्या बोला जाता है? त्याग बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखो, राजस्थान में सर्वप्रथम सती प्रथा को गैर कानूनी कब घोषित किया गया था? सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित कब किया गया था? 1822 के अंदर किया गया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा आपका अगला क्वेश्चन देखिए, देवताओं की श्रुति श्रुति कर गुरु के समक्ष बैठकर अक्षर ज्ञान करने हेतु कराए जाने वाला संस्कार कौन सा होता है? देखिए उपनयन होगा, वेदारंभ होगा, विद्यारंभ होगा या दीक्षांत होगा। देखिए 35 का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी विद्यारंभ, option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए घर के वधू पक्ष के घर पहुंचने पर वधू के पिता अपने संबंधियों के साथ वर का स्वागत करता है, यह क्या कहलाता है? देखिए मधु पर्व, बिंदोली या जगह आपका रंग वरी या बडार, ठीक है। 36 का आंसर क्या होगा आपका? 36 का ऑप्शन नंबर ए, देखिए मधु पर्व का आप लोगों का सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, विधवा विवाह नामक पुस्तक किसने लिखी है? विधवा विवाह जो नामक पुस्तक है, 37 का इसका हो जाएगा आपका चांद करण, आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका चांद करण शारदा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए, राजा द्वारा दासी को देखिए उपपत्नी के रूप में स्वीकार करना क्या कहलाता था? देखिए पासवान, पटदायत, ख्वासन या राजलोक, ठीक है। 38 का आंसर देख लेना इसका, पटदायक आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए खड़ी हुई फसल का अनुमान लगाकर निश्चित करना क्या कहलाता है? अपने खेतों में जो खस, खड़ी हुई जो फसल होती है उसमें अनुमान लगाते हैं ना कि 10 मन होगा, 20 मन, तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है कुंता बोला जाता है, ऑप्शन नंबर ए कुंता बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, आज परिवार में गायक वादक प्रस्तुत कर मनोरंजन करने वाली महिलाएं क्या कहलाती हैं? इनको क्या बोला जाता है? इनको गायन बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए सामान को प्राप्त कर सामान जिसमें महाराणा सावंत के अभिवादकों को स्वीकार करने करते हुए अपने हाथ सामंतों के कंधों पर रखता था, वह क्या कहलाता था? ठीक है, 41 का राइट आंसर क्या होगा आपका? देखिए यानी कि देखिए बाह्य पसाव आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, देखिए अंगरखी के ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र कौन सा है? देखिए धोती होगा, पजामा होगा, चुंगा एवं चोगा होगा या अचकन होगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? चुंगा एवं चोगा, option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सूट की साड़ियां कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की, जोधपुर की, सवाई माधोपुर की, दौसा की। सूट की साड़ियां, सूट की साड़ियां कहाँ की प्रसिद्ध है? ये हो जाएंगी आपकी सवाई माधोपुर की सूट की साड़ियां होंगी। अगला क्वेश्चन, ताराबाद की ओढ़नी किस जनजाति की महिलाओं में लोकप्रिय है? भील, मीना, सांसी, आदिवासी। इसका आंसर क्या होगा? आदिवासी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कान का आभूषण नहीं है। देखिए सुरलिया होगा, अंगोटिया होगा, जमेला होगा या जालरो होगा, ठीक है। इसका आंसर देख लेना ऑप्शन नंबर डी जालरो बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका, जालरो, ठीक है, जालरो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखो, देखिए 1823 के कैप्टन कौन ने किस रियासत का प्रबंध अपने हाथों में ले लिया और महाराणा को एक हजार रुपये का मासिक नियत किया गया था, ठीक है। छियालीस का आंसर देख लेना ऑप्शन नंबर ए जोधपुर आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, जोधपुर। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए झालावाड़ प्रजामंडल की स्थापना, देखिए स्थापना जो कि क्या आपका मांगीलाल भब्ब ने कब की थी? 1946, उनचालीस, पैंतालीस या 1944 के अंदर, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों? सैंतालीस का ऑप्शन नंबर ए। देखिए 1946 आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, option number A right answer होगा। देखिए और ये तो आप लोगों को बता दिया था ना, देखिए छियालीसवें का आंसर क्या था? जोधपुर आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, और कहीं गलत तो नहीं होगा, शायद मैंने गलत करा दिया हो। निम्नलिखित में से कान का आभूषण नहीं है, कान का आभूषण कौन सा नहीं होगा? देखिए जालरो कान का आभूषण नहीं होगा, ठीक है। और ताराबाद की ओढ़नी किस जनजाति की महिलाओं में लोकप्रिय है, ये आपको बता ही दिया था आदिवासियों के अंदर। अब अड़तालीस का आंसर देख लेना है। देखिए अप्रैल 1942 में गठित कुशलगढ़ प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? कुशलगढ़ प्रजामंडल के अध्यक्ष थे देखिए भंवरलाल निगम, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या होता है? देखिए कृष्णा दिवस किस रियासत से संबंधित है? जोधपुर होगा, बीकानेर होगा, जयपुर होगा, मेवाड़ होगा। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जोधपुर आपका बिल्कुल सही होगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि जोधपुर के अंदर ही मेहरानगढ़ फोर्ट है आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए शिवलाल जो कि क्या है कोट डिया का संबंध किस प्रजामंडल से है? डूंगरपुर से, भरतपुर से, धौलपुर से, बांसवाड़ा से। इसका आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों? इसका हो जाएगा आपका Dungarpur, option number A right answer होगा, ठीक है। चलिए अब ये आप लोगों का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। किस रियासत में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बाढ़ आ गई और क्रांतिकारियों को आंदोलन देखिए स्थगित कर बाढ़ पीड़ितों को सहायता में लगना पड़ा था? जयपुर होगा, भरतपुर होगा, जैसलमेर होगा, बीकानेर होगा। इसका आंसर आप लोग कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। और सभी से निवेदन है, अपने चैनल है, आप लोगों का प्यार रहना चाहिए, आप लोगों का सपोर्ट रहना चाहिए, तो प्लीज आप लोगों को सभी को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। और अगर आप लोगों को 35 क्वेश्चनों की सीरीज लेनी है तो मात्र आप लोगों को 30 रुपये ही पे करने होंगे, ठीक है। मैंने नंबर दे रखा है, ठीक है, उस पर पे कर कर और आप लोग ध्यानपूर्वक कर सकते हैं। तो थैंक यू, धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।